हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं PROFESSOR SIKANDER NEG। आज हम डिस्कस करेंगे panchayati raj act 1993 यानी पंचायती राज अधिनियम 1993 पर डिस्कस करेंगे। इस टॉपिक में हम जो मेनली डिस्कस करेंगे, introduction of panchayati raj system, structure of panchayati raj system, development of panchayati raj and formation of various committees, feature of 73 constitutional amendment act, area of panchayat raj system and importance of panchayati raj system. और साथ ही साथ हम डिस्कस करेंगे constraints in success of panchayati raj and measures to make panchayat raj system more practical. Bharat गांव का देश है और हमारी अर्थव्यवस्था आज भी कृषि पर ही टिकी हुई है। भारत में ग्रामीण विकास की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है, इसलिए आधुनिक भारत ने पंचायती राज व्यवस्था को अपनाया है ताकि गांव का समग्र विकास किया जा सके। हम कह सकते हैं कि ग्रामीण भारत के लिए पंचायती राज ही एकमात्र विकल्प है, उपयुक्त योजना है। पंचायती राज से गांव के आम किसानों को भी सत्ता में भागीदारी यानी पार्टिसिपेशन मिलती है, उसकी राजनीति में हिस्सेदारी बनती है। पंचायती राज की सफलता के लिए ज़रूरी है कि पंचायती राज संस्थाओं का पर्याप्त मात्रा में अधिकार मिले ताकि वे अपने तरीके से जन कल्याण के काम कर सके। भारत में पंचायती राज का इतिहास काफ़ी पुराना है। वैदिक काल में भी पंचायती राज का अस्तित्व था। उसके बाद भी देश के किसी न किसी हिस्से में पंचायती राज संस्थाएं अस्तित्व में रही है। आधुनिक ब्रिटिश काल में स्थानीय स्वशासन बनाने का प्रथम प्रयास 1870 को Lord Mayo द्वारा एक प्रस्ताव से किया, लेकिन पारित नहीं हो सका। 1882 को लॉर्ड रिपन ने स्थानीय स्वशासन का प्रस्ताव पारित करवाया। अतः रिपन को भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक कहते हैं। लॉर्ड रिपन की भारतीय जनता के प्रति उदारता के कारण इसे भारत मित्र भी कहा जाता है। भारत में स्थानीय सरकारों का प्रथम कानून 1919 अधिनियम द्वारा बनाया गया। 1935 के अधिनियम द्वारा स्थानीय स्वशासन को पूर्णतः राज्य का विषय बना दिया, जो वर्तमान में भी राज्य सूची का विषय है।
नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं structure of panchayati raj system, यानी पंचायती राज व्यवस्था की संरचना। 73 74 Constitutional Amendment द्वारा पंचायती राज व्यवस्था को दो भागों में विभाजित किया है, ग्रामीण क्षेत्र और शहरी क्षेत्र में। ग्रामीण क्षेत्र को तीन स्तरों पर विभाजित किया है, ग्राम पंचायत, पंचायत समिति व जिला परिषद। और शहरी क्षेत्रों को भी तीन स्तरों में विभाजित किया है, नगर पालिका, नगर परिषद और नगर निगम। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं development of panchayati raj and formation of various committees, यानी पंचायती राज का विकास एवं विभिन्न कमेटियों का गठन। पंचायतों से संबंधित गठित समितियां स्वतंत्रता के बाद पंचायतों की आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए समय समय पर विभिन्न समितियों का गठन किया गया, जो कि इस प्रकार से है। फर्स्ट है बलवंत राय मेहता समिति। उन्नीस सौ सत्तावन में प्रथम पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन के क्रम में ही योजना को सफल बनाने के उद्देश्य से ग्रामीण क्षेत्रों में जागरूकता और जन सहभागिता बढ़ाने की आवश्यकता अनुभव की गई। अंततः 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को सामुदायिक विकास कार्यक्रम यानी कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट का प्रारंभ हुआ, किंतु तीन चार वर्षों के अंतर्गत यह स्पष्ट रूप से प्रकट होने लगा कि यह कार्यक्रम आम आदमी और आम आदमी की सीधी भागीदारी के लिए किसी प्रणाली पर विचार एवं अनुशंसा हेतु 2 अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन को केंद्र सरकार द्वारा बलवंत राय मेहता समिति गठित की गई। इस समिति की रिपोर्ट में इस बात की सिफारिश की गई कि सरकार को ग्रामीण क्षेत्रों के विकास के लिए संस्थाएं गठित कर विकास का सारा कार्य इनको सौंप देना चाहिए। इसके अंतर्गत जनता द्वारा चुने गए स्थानीय स्वशासन के तीन स्तरीय ढांचे की व्यवस्था की गई। निचले स्तर पर अर्थात गांव में ग्राम पंचायत, मध्य स्तर पर अर्थात ब्लॉक स्तर में पंचायत समिति और सर्वोच्च स्तर पर यानी जिले में जिला परिषद। मेहता समिति के सिफारिश के आधार पर नेहरू ने 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान के नागौर जिले में पंचायती विकेंद्रीकरण की योजना का श्री गणेश किया, जिसे पंचायती राज कहा गया। सेकंड, ashok mehta समिति। जनता सरकार के कार्यकाल में मंत्रिमंडल सचिवालय द्वारा 12 दिसंबर 1977 को ashok mehta की अध्यक्षता में सत्ता के विकेंद्रीकरण को संस्थागत स्वरूप प्रदान करने के लिए मेहता समिति गठित किया। समिति ने 132 सिफारिश रिपोर्ट अगस्त 1978 में प्रेषित की, जिसमें निम्नलिखित प्रावधान थे, जो कि इस प्रकार से है। पंचायत दो स्तर पर गठित है, जिसके अंतर्गत जिला स्तर पर जिला परिषद तथा ब्लॉक स्तर पर मंडल पंचायत है।
सेकंड, इन संस्थाओं के चुनाव में राजनीतिक दलों को खुले रूप से अपने चुनाव चिन्ह के आधार पर भाग लेना चाहिए। एंड नेक्स्ट, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति सीटों का आरक्षण जनसंख्या के आधार पर होना चाहिए। नेक्स्ट है जे के वी राव समिति। ग्रामीण विकास एवं गरीबी उन्मूलन से संबंधित प्रशासनिक व्यवस्था पर सिफारिश करने के लिए सन उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में जे के वी राव की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया। इस समिति की निम्नलिखित सिफारिशें थी जो इस प्रकार से है। फर्स्ट है, जिला परिषद लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण के प्रमुख इकाई जिला स्तर पर विकास योजना एवं विकास कार्यक्रमों का प्रबंध समन्वय नियंत्रण होगा। एंड सेकंड, राज्य की शक्ति को जिला परिषद को सौंपना चाहिए, योजना तैयार करने, निर्णय लेने, लागू करने आदि। एंड थर्ड, जिला परिषद में संसद, विधानसभाओं, स्थानीय संस्थाओं, बैंकों के स्तर से भी शामिल होनी चाहिए। एंड फोर्थ, जिला परिषद में कमजोर वर्ग व महिलाओं का पर्याप्त प्रतिनिधित्व होना चाहिए। एंड फिफ्थ, जिला परिषद का कार्यकाल आठ वर्ष का होना चाहिए। एंड नेक्स्ट, एल एल सिंघवी समिति। राजीव गांधी के शासनकाल में ग्रामीण विकास विभाग द्वारा 10 जून उन्नीस सौ छियासी में एल एल सिंघवी की अध्यक्षता में लोकतंत्र एवं विकास के लिए पंचायत समिति ने अपनी रिपोर्ट 20 नवंबर उन्नीस सौ छियासी को प्रेषित किया, जिसमें निम्नलिखित प्रावधान थे। फर्स्ट, पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा प्रदान करना चाहिए। इनके स्वतंत्र एवं निष्पक्ष चुनाव एवं इनके गठन के लिए संविधान में संशोधन करके नया अध्याय जोड़ा जाना चाहिए। एंड सेकंड, न्याय पंचायतों का गठन करना चाहिए। एंड थर्ड, ग्राम पंचायत पर ग्राम पंचायत, इसमें ग्राम सभा भी होगी। एंड फोर्थ, ग्राम पंचायत को अधिक वित्तीय सहायता उपलब्ध कराना चाहिए। एंड नेक्स्ट, पी के थुगन समिति। पी के थुगन की अध्यक्षता में उन्नीस सौ अट्ठासी में संसद की सलाहकार समिति की उपस्थिति गठित की गई। इस स्थिति में पंचायती राज व्यवस्था को सशक्त करने के लिए अनेक सिफारिशें की, जिनमें मुख्य सिफारिश ये थी कि पंचायतों को संवैधानिक दर्जा दिया जाए। एंड नेक्स्ट, तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम। तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे में नरसिम्हा राव की सरकार के पुनः एक संशोधित एवं अंतिम मसौदा panchayati raj को संवैधानिक स्वरूप प्रदान करने के लिए लोकसभा में उन्नीस सौ इक्यानवे को रखा। लोकसभा ने 22 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे तथा राज्यसभा ने 23 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को पास कर दिया। सतारह राज्यों की विधानसभाओं की अनुमति के बाद 20 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को स्वीकृति हेतु इसे राष्ट्रपति के पास भेज दिया। विधेयक पर 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को राष्ट्रपति ने हस्ताक्षर कर तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन उन्नीस अधिनियम के रूप में भारत सरकार के राजपत्र यानी गजट में 25 और 26 अप्रैल 1973 को प्रकाशित हुआ। नेक्स्ट, तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम की विशेषताएं। फर्स्ट है पंचायतों की संरचना। ग्राम, मध्यम, ब्लॉक और जिला स्तर पर panchayati raj की त्रिस्तरीय प्रणाली की व्यवस्था की गई। जिन राज्यों की जनसंख्या 20 लाख से अधिक नहीं है, वहां के राज्यों के विधानमंडलों को मध्यम स्तर पर पंचायत का गठन नहीं करने का विशेषाधिकार प्राप्त है। सेकंड, ग्राम सभा का गठन। पंचायत व्यवस्था के तहत एक ग्राम सभा होगी जो पंचायत व्यवस्था के सबसे निचले स्तर पर होगी। एंड थर्ड, स्थानों का आरक्षण। पंचायतों के तीनों स्तरों में अनुसूचित जाति व अनुसूचित जनजाति के सदस्यों का आरक्षण उनकी जनसंख्या के अनुपात में होगा तथा इनमें एक तिहाई आरक्षण महिलाओं का भी होगा। एंड नेक्स्ट, पंचायतों की अवधि। पंचायती राज संस्थाओं की कार्यावधि यानी टर्म पाँच वर्ष की होगी। अवधि समाप्त होने पर छः माह के अंतर्गत चुनाव करवाना अनिवार्य होगा। अवधि समाप्ति के अंतर्गत चुनाव करवाना अनिवार्य होगा। अवधि समाप्ति के पूर्व यदि किसी स्तर की पंचायत भंग होती है तो वैसी स्थिति में भी छः माह के अंतर्गत चुनाव कराने का संवैधानिक बाध्यता है। एंड नेक्स्ट, स्थानों का आरक्षण। हर स्तर पर पंचायत संस्था हेतु अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए उस क्षेत्र में उनकी जनसंख्या के अनुपात में उनके लिए सीटें आरक्षित होगी और वे आरक्षित स्थान पर प्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा जनता द्वारा चुने जाएंगे। सदस्यता हेतु आरक्षित स्थान के अतिरिक्त हर स्तर के पंचायत अध्यक्ष पद भी अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए स्थान आरक्षित होगा और पदों की कुल संख्या किसी क्षेत्र में इन जातियों की जनसंख्या के अनुपात में निश्चित की जाएगी। नेक्स्ट, राज्य निर्वाचन आयोग का गठन। पंचायतों के लिए कराए जाने वाले सभी निर्वाचन के लिए निर्वाचन नामावली तैयार करने और उन सभी निर्वाचनों के संचालन का निर्देशन और नियंत्रण के लिए एक राज्य निर्वाचन आयोग होगा जो राज्य के राज्यपाल द्वारा नियुक्त होगा। एंड नेक्स्ट, राज्य वित्त आयोग का गठन। प्रत्येक पाँच वर्ष की समाप्ति पर राज्यपाल राज्य वित्त आयोग का गठन करेगा जो पंचायतों की वित्तीय स्थिति का पुनर्विलोकन करेगा। एंड नेक्स्ट, अधिनियम की कुछ क्षेत्रों में लागू ना होना। यह अधिनियम निम्न क्षेत्रों में लागू नहीं होगा। विशिष्ट अनुसूचित क्षेत्रों में निर्दिष्ट जनजाति क्षेत्रों, नागालैंड, मेघालय, मिजोरम राज्यों, मणिपुर राज्य के ऐसे पर्वतीय क्षेत्रों में जहां किसी विधि के अधीन जिला परिषद विद्यमान है। पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग जिले की गोरखा क्षेत्र।
ग्यारहवीं अनुसूची अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन के द्वारा संविधान में एक ग्यारहवीं अनुसूची भी जोड़ी गई है, जिसमें कुल उनतीस विषय है जो पंचायतों के कार्य से सम्मिलित है। ये इस प्रकार से है। फर्स्ट कृषि, जिसके अंतर्गत कृषि विस्तार है, एंड सेकंड भूमि विकास, भूमि सुधार का कार्यान्वयन, चकबंदी और संरक्षण, एंड थर्ड लघु सिंचाई जल प्रबंधन और जिला विभाजक क्षेत्र का विकास, एंड फोर्थ पशुपालन, देसी उद्योग और कुक्कुट पालन, एंड फिफ्थ मत्स्य उद्योग, एंड सिक्स सामाजिक वानिकी और फार्म वानिकी, एंड सेवन लघु वन उपज, एंड एट लघु उद्योग जिसके अंतर्गत खाद्य प्रसंस्करण उद्योग भी है, एंड नाइन्थ खादी ग्रामोद्योग और कुटीर उद्योग, एंड टेन ग्रामीण आवासन, एलेवन पेयजल, एंड ट्वेल्व ईंधन और चारा, एंड थर्टीन सड़कें, पुल, फेरी, जलमार्ग और अन्य संचार साधन, एंड फोर्टीन ग्रामीण विद्युतीकरण जिसके अंतर्गत विद्युत का वितरण भी शामिल है, फिफ्टीन औपचारिक ऊर्जा स्रोत, एंड सिक्सटीन गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम, एंड सेवनटीन शिक्षा जिसके अंतर्गत प्राथमिक और माध्यमिक विद्यालय भी शामिल है, एटीन तकनीकी प्रशिक्षण और व्यावसायिक शिक्षा, एंड नाइनटीन प्रौढ़ और अनौपचारिक शिक्षा, एंड ट्वेंटी पुस्तकालय, एंड ट्वेंटी वन सांस्कृतिक क्रियाकलाप, एंड ट्वेंटी टू बाजार और मेले, ट्वेंटी थ्री स्वास्थ्य एवं सफाई, ट्वेंटी फोर परिवार कल्याण, ट्वेंटी फाइव महिला और बाल विकास, एंड ट्वेंटी सिक्स सामाजिक कल्याण, एंड ट्वेंटी सेवन कमजोर वर्ग का कल्याण, ट्वेंटी एट सार्वजनिक वितरण प्रणाली, एंड ट्वेंटी नाइन सामुदायिक आस्तियों का अनुरक्षण। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं Importance of Panchayati Raj यानी panchayati raj का महत्व। इसके माध्यम से समाज में समाज के अंतिम व्यक्ति की भागीदारी होती है, जिससे सुदूर ग्रामीण यानी रिमोट रूरल प्रदेशों के नागरिक भी लोकतंत्रात्मक संगठनों में रुचि लेते हैं। स्थानीय लोगों को उस स्थान विशेष की परिस्थितियों, समस्याओं एवं चुनौतियों की बेहतर जानकारी होती है, अतः निर्णय में विसंगतियों यानी डिस्क्रिपेंसीज की संभावना न्यूनतम होती है। पंचायती राज व्यवस्था के माध्यम से पैसा अधिनियम यानी Panchayat extension schedule area act जैसे प्रावधानों को लागू करने से हाशिए पर रहने वाले समुदाय भी अपने अस्तित्व एवं मूल्यों से समझौता किए बगैर शासन में अपनी भागीदारी सुनिश्चित करते हैं। साथ ही महिलाओं को न्यूनतम एक तिहाई आरक्षण प्रदान करने से महिलाएं भी मुख्यधारा में शामिल होती है। ये स्वस्थ राजनीति की प्रथम पाठशाला साबित हो सकती है, जहां से ज़मीनी स्तर पर समाज के प्रत्येक पहलू की समझ रखने वाले एवं स्थानीय समस्याओं के प्रति सेंसिटिव यानी संवेदनशील नेता भविष्य के लिए तैयार हो सकते हैं। इसके माध्यम से केंद्र और राज्य सरकारों के मध्य स्थानीय समस्याओं को विभाजित कर उनका समाधान अधिक प्रभावी ढंग से तैयार किया जा सकता है। पंचायतें अगर सशक्त बनेगी तो ग्रामीण स्तर पर कला एवं शिल्प, हस्तकला, हथकरघा आदि जैसे सूक्ष्म उद्योगों को प्रोत्साहन प्रदान करेगी, जिससे रोजगार में वृद्धि एवं प्रवासन में कमी होगी। नेक्स्ट, panchayati raj की सफलता में बाधाएं। पंचायतों के पास वित्त प्राप्ति का कोई मजबूत आधार नहीं है। उन्हें वित्त के लिए राज्य सरकार पर निर्भर रहना पड़ता है। ये ज्ञात है कि राज्य सरकारों द्वारा उपलब्ध कराए गए वित्त किसी विशेष आइटम यानी मद में खर्च करने के लिए ही होता है। कई राज्यों में पंचायतों का निर्वाचन फिक्स समय पर नहीं हो पाता। कई पंचायतों में जहां महिला प्रमुख है वहां कार्य उनके किसी पुरुष रिश्तेदार के आदेश पर होता है। महिलाएं केवल नाम मात्र की प्रमुख होती है। इससे पंचायतों में महिला आरक्षण का उद्देश्य नकारात्मक यानी नेगेटिव रूप से प्रभावित होता है। क्षेत्रीय राजनीतिक संगठन पंचायतों के मामले में हस्तक्षेप करते हैं, जिससे उनके कार्य एवं निर्णय प्रभावित होते हैं। इस व्यवस्था में कई बार पंचायतों के निर्वाचित सदस्यों एवं राज्य द्वारा नियुक्त पदाधिकारियों के बीच सामंजस्य बनना मुश्किल होता है, जिससे पंचायतों का विकास प्रभावित होता है। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं measures to make panchayati raj system more practical, यानी पंचायती राज व्यवस्था को और अधिक व्यवहारिक बनाने के उपाय। केंद्र और राज्य सरकारों की तरह पंचायत का भी अपना बजट होना चाहिए, जिससे वित्तीय मामलों में पंचायतें निर्भर हो सके। बजट के साथ साथ पंचायतों के कार्यों का सामाजिक ऑडिट यानी सोशल ऑडिट भी किया जाना चाहिए, जिससे उनका उत्तरदायित्व यानी रिस्पॉन्सिबिलिटी सुनिश्चित हो सके। पंचायतों के निर्वाचित सदस्यों एवं राज्य द्वारा नियुक्त पदाधिकारियों के अनुक्रम में पारदर्शिता यानी ट्रांसपेरेंसी होना चाहिए, जिससे उनके बीच सामंजस्य यानी कोऑर्डिनेशन की समस्या उत्पन्न न हो। महिलाएं मानसिक एवं सामाजिक रूप से अधिक से अधिक सशक्त बने, जिससे निर्णय लेने के मामले में आत्मनिर्भर बन सके। पंचायतों का निर्वाचन एक फिक्स टेनर पर राज्य निर्वाचन आयोग के मापदंडों पर बिना क्षेत्रीय संगठनों के हस्तक्षेप पर होना चाहिए। इन्हें और अधिक कार्यकारी अधिकार प्रदान किए जाने चाहिए। पंचायती राज व्यवस्था राजनीतिक जागरूकता के साथ साथ आम आदमी के सशक्तिकरण यानी एम्पावरमेंट का भी एक परिचायक है। विकेंद्रीकृत शासन व्यवस्था और सहभागितामूलक लोकतंत्र पंचायती राज व्यवस्था के दो मुख्य घटक हैं। इसकी सफलता केवल स्थानीय स्तर पर लोगों की सक्रियता के लिए नहीं, बल्कि देश में लोकतंत्र के उद्देश्यों की पूर्ति के लिए भी आवश्यक है।
This is right now end of the this video for the listening and thanks always, God bless all. Dear friends, अगर आप लोगों को मेरा लेक्चर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही साथ बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलें।